भारत दिहातों में बसा देश है, लेकिन आज रोजगार की तलाश में लाखों नौजवान शेहरों की तरफ निकल पड़ते हैं, उन्हें जादा तर शिक्षा की कमी के कारण मंचा रोजगार तथा मंचा ही आमदिनी नहीं मिल पाती इनी समस्यां उपर प्रथम अरोरा सेंटर फॉर एजुकेशन यानि पेस यह संस्था काम कर रही है कम पड़े लिखे युवाओं को कम से कम फी में वोकेशनल स्किल्स का ट्रेनिंग देकर उन्हें रोजगार एवं स्वयम रोजगार का अवसर देना यही पेस का उद्देश है भारत का आटमोबाइल उद्योग विश्व का सात्वां सबसे बड़ा वाहन उद्योग है हर साल लगभग एक करोड 75 लाग नई गारीओं का उतपादन यहां होता रहा है अनुमान है कि आने वाले सालों में उत्पादन से लेकर बिक्री के पश्चात सेवाओं में लगभव 50 लाग से अधिक कुशल तथा अधिक कुशल लोगों की आटोमोबैल क्शेत्र में जरूरत होगी. मतलब आटोमोबैल क्शेत्र में इतनी भारी मात्रा में रोजगार का अवसर है और इसी अवसर का लाब युवाओं को हो इसलिए पेस ने आटोमोबैल कोश्च चुरू किया जिसमें तीन महिनों का मोटर मेकैनि और एक महिने का फोर वीलर ड्राइविंग का प्रशिक्षन द अट्मविश्वास के साथ अपना काम करें इस कोर्स में प्रवेश लेने के लिए उम्र अठ्रा से 35 और बढ़ाई आठ्वी तक होनी चाहे दूर दराज के गाउं से आए हुए विध्यारतियों का आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए ओटो मुबाईल की प्रशिक्षन के साथ साथ कंप्यूटर और इंगलिश स्पीकिंग भी सिखाया जाता है इंटर्व्यू देते समय किस तरह जवाब दे या फिर काम की जगा पर अपनी सीनियर या कस्टमर से कैसे बोले इन सब बातों पर भी मार्ग दर्शन पेस में दिया जाता है इस कोर्स के दोरान विध्यारतियों को रहने और खाने की भी सुविधा दी जाती है कोर्स पूरा होने के बाद विध्यारतियों के प्लेस्मेंट का भी जिम्मा पेस सेंटर उठाता है अशोक ले-लांड, टाटा मोटर्स जैसी कंपनियों के शोरूम में सर्विस सेंटर में उन्हें नौकरी दिलाई जाती है कुछ विद्ध्यार्ती स्वेम रोजगार के माध्यम से अपना खुद का गराज भी शुरू कर सकते हैं यहां से अच्छा काम सीखने के बाद मैं खुद का सर्वेस सेंटर भी खुल सकता हुए तो बहुत सुधर गया है इस पेस सेंटर से हम जुड़ गए है संस्ता से वह बहुत बहुत अच्छा लग रही है तो अपने आपको मैसिव सूर गया है कि अब तुम जो चाहेंगे आप करने जाएंगे इस ते पहले हम कुछ ही कर पाए देगे आपके सपने साकार करने के लिए पेस एक अवसर्व प्रदान करता है तो चलो अपनी जीवन में लगे ब्रेक को हटा कर पेस के साथ चले है कर पेस के साथ चलो अपने लगे जीवन में लगे दो चाहेंगे आपके साथ क्या है